Hello students, this is Amit, welcome back to Merasyllabus. अगर आप फर्स्ट टाइम मेरी Video देख रहे हैं तो please make sure to subscribe the channel. Now we will start exercise 2.6 class 8th chapter second. तो यहाँ पे हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है सोल्व द फॉलोइंग इक्वेशंस। जो फर्स्ट क्वेश्चन उन्होंने दे रखा है वो है eight x minus three upon three x is equal to two. हमें यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालना है। सोल्व का मतलब जो वेरिएबल है उसकी वैल्यू देना। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हो गया सॉल्यूशन। तो क्या कहता है एट एक्स, हमें सबसे पहले क्या सीखा, हमने सीखा है अगर ऐसा कुछ दे रखा है तो हम उसको कर लेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई। तो ऐसे मान लेंगे वन है तो ये क्या हो जाएगा, वन को एट एक्स से तो एट एक्स माइनस वन को थ्री से थ्री इज इक्वल टू, अब थ्री एक्स को टू से करेंगे तो ये क्या हो जाएगा सिक्स एक्स। ठीक है, यहाँ से क्या हो गया एट एक्स माइनस का सिक्स एक्स और इसको हम इधर ले भेज देंगे तो ये क्या हो जाएगा प्लस का थ्री। एट एक्स में से सिक्स एक्स गए तो two x is equal to three. अब एक्स की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगी थ्री अपॉन टू आंसर हो जाएगा। तो ये यहाँ से एक्स की क्या वैल्यू आ गई अपनी two value, three upon two value आ गई। सेकेंड क्वेश्चन है nine x upon seven minus six x is equal to fifteen. तो सॉल्व करना है हमें, यहाँ से क्या देखेंगे हम सॉल्यूशन। ठीक है, तो सबसे पहले करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई। तो हम इसको लिख लेते हैं nine x upon seven minus six x is equal to fifteen upon one. अब हम करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई। ठीक है, तो क्या हो जाएगा वन को नाइन एक्स से करेंगे तो nine x is equal to fifteen को सेवन से करेंगे तो one zero five minus fifteen six या नाइन्टी एक्स। अब nine x minus ninety x ये इधर आके किसका हो जाएगा प्लस का is equal to one zero five. ये क्या हो जाएगा ninety nine x is equal to one zero five. और यहाँ से अगर हम एक्स को इधर रख लें और one zero five upon ninety nine, तो यहाँ से आप एक्स की वैल्यू या तो इतनी भी छोड़ सकते हैं, अगर इसको कटता है तो आप काट लो। कटेगा कैसे, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, और ये थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री थ्री ज़ा नाइन। तो या तो आप one zero five upon ninety nine लिख सकते हो या क्या लिख सकते हो thirty five upon thirty three answer, ये दोनों लिख सकते हो। तो थर्ड क्वेश्चन क्या है, z upon z plus fifteen is equal to four by nine. ठीक है, तो इसमें हमें क्या करना है, सबसे पहले सॉल्यूशन क्या होगा, क्रॉस मल्टीप्लाई होगा। तो क्रॉस मल्टीप्लाई, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, नाइन को z से करेंगे तो क्या आ जाएगा, nine z is equal to four को z से करेंगे तो four z plus sixty, right. आप देखो क्या करना है, नाइन जेड माइनस का इसको इधर ले आएंगे तो ये क्या होगा, माइनस का four z is equal to ये क्या हो जाएगा सिक्सटी। ये क्या नाइन जेड में से फोर जेड गए तो फाइव जेड बचे, ये क्या हो गया सिक्सटी। अब जेड को सिंगल रख लेंगे और सिक्सटी को फाइव अपॉन में आ जाएगा, फाइव वन जा फाइव और ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, यही होगा कि तो z की वैल्यू यहाँ से क्या आ गई, ट्वेल्व आंसर आ गया। ठीक है, तो ये क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा कंप्लीट हो गया। तो फोर्थ क्वेश्चन क्या है, three y plus four upon two minus six y upon is equal to minus two by five. ठीक है, चलिए सॉल्यूशन देखते हैं। तो सिंपली हमें सबसे पहले क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे लिखेंगे तो फाइव को इससे करेंगे तो ये क्या लिखेंगे हम, five multiply three y plus four is equal to minus two को किससे करेंगे, टू माइनस सिक्स वाई से। ठीक है, आप करके देखिए, फाइव को थ्री से करेंगे तो फिफ्टीन वाई प्लस फाइव को फोर से करेंगे तो twenty is equal to minus two को टू से करेंगे तो माइनस फोर, माइनस टू को माइनस सिक्स से करेंगे तो प्लस का, क्योंकि माइनस और माइनस प्लस, और टू को सिक्स से करेंगे तो ट्वेल्व वाई। अब सेम करना है वेरिएबल्स को एक साइड, तो फिफ्टीन वाई और ये इधर आके क्या हो जाएगा twelve y is equal to minus four और ये इधर आके क्या हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी। तो फिफ्टीन में से ट्वेल्व गए तो three y is equal to कितना हो गया, माइनस का ट्वेंटी फोर। अब y की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगी, minus twenty four upon three, तो थ्री वन जा थ्री, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, तो y यहाँ से क्या आ गया माइनस का एट आंसर आ गया। फिफ्थ क्वेश्चन क्या है बच्चों, seven y plus four upon y plus two is equal to minus four upon three. चलिए सॉल्यूशन देखते हैं। सेम चीज़ करनी है हमें, क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, तो क्रॉस मल्टीप्लाई, ठीक है, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री को हम किससे करेंगे, सेवन वाई प्लस फोर से करेंगे, और माइनस फोर को किससे करेंगे, वाई प्लस टू से करेंगे। तो ये आगे क्या हो जाएगा, थ्री को सेवन से करेंगे twenty one y plus three को फोर से करेंगे twelve is equal to minus का फोर वाई माइनस का एट। ये माइनस अंदर साइन चेंज करता है, ये आपको हमेशा ध्यान रखना है, अदरवाइज आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो twenty y, twenty one y और इधर आके ये प्लस का four y is equal to minus eight और ये इधर जाके माइनस का ट्वेल्व। ट्वेंटी वन और फोर क्या होगा, twenty five y is equal to minus का ट्वेंटी, तो यहाँ से y की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस का ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी फाइव।
तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो y की वैल्यू क्या आ गई बच्चों यहाँ हमारे पास, minus four upon five answer. Sixth question क्या कहता है बच्चों, सिक्स्थ क्वेश्चन कहता है the age of Hari and Harry are in ratio five ratio seven, four years from now the ratio of their ages will be three by four, find their present age. चलिए इसका सॉल्यूशन देखते हैं हम। वो कह रहा था ages of Harry, Hari and Harry are in ratio five ratio seven, तो मान लेते हैं let the ages of Hari and Harry, ये क्या हो गया फाइव एक्स और उसका क्या हो जाएगा सेवन एक्स, ठीक है, क्योंकि उन्होंने रेशियो दे रखा है फाइव इज टू सेवन, तो हमारा ये क्या हो गया फाइव एक्स और सेवन एक्स। अब वो कहता है फोर ईयर्स फ्रॉम नाउ, मतलब चार साल के बाद, तो यहाँ लिखेंगे हम आफ्टर फोर ईयर्स क्या एज हो जाएगी, एज ऑफ हरी क्या हो जाएगी फाइव एक्स तो अब है और चार साल बाद उसमें चार और जुड़ जाएंगे, ये हो गई। अब एज ऑफ हैरी क्या हो जाएगी सेवन एक्स प्लस फोर, क्योंकि चार साल दोनों में जुड़ जाएंगे। तो वो कहता है चार साल के बाद इन दोनों की एज का रेशियो, एज का रेशियो क्या हो जाएगा according to question five x plus four upon seven x plus four, क्या हो जाएगा रेशियो थ्री रेशियो फोर हो जाएगा, ठीक है। अब हमें सोल्व करना है, तो हमें क्या करना है क्रॉस मल्टीप्लाई, तो फोर फाइव को फोर से करेंगे तो twenty x plus four four जा sixteen is equal to seven को थ्री करेंगे ट्वेंटी वन एक्स और ये क्या हो जाएगा ट्वेल्व। अब यहाँ से अगर मैं सोल्व कर दूँ इसको तो ट्वेंटी एक्स और इस ट्वेंटी वन को इधर ले आएंगे तो माइनस का ट्वेंटी वन एक्स और ये हो जाएगा ट्वेल्व और इस सिक्सटीन को हम इधर ले जाएंगे ना तो माइनस का सिक्सटीन, ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी में से ट्वेंटी वन गए तो माइनस का वन एक्स बचा और ये इधर बच गया माइनस का फोर, तो एक्स क्या हो गया फोर आ गया, क्योंकि माइनस से माइनस कट जाएगा। एक्स फोर है तो इनकी अभी क्या हो जाएगी, इसकी तो थी फाइव एक्स तो ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी, क्योंकि इसको फाइव एक्स को क्या लिखूंगा मैं फाइव मल्टीप्लाई फोर, ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी और वो था सेवन एक्स, तो सेवन एक्स क्या हो जाएगा सेवन मल्टीप्लाई फोर, क्योंकि एक्स की वैल्यू फोर है तो ये क्या हो जाएगा सेवन ट्वेंटी एट। तो ये किसकी हो गई हरी की और ये किसकी हो गई हैरी की।
सेवंथ क्वेश्चन क्या कहता है बच्चों, the denominator of a rational number is greater than its numerator by 8। If the numerator is increased by 17 and denominator is decreased by 1, the number obtained is 3 by 2. Find the rational number. तो बच्चों देखो सॉल्यूशन क्या करते हैं हम इसका, एक चीज़ बताता हूँ। रेशनल नंबर क्या होता है, पहले तो जो होता है x अपॉन वाई की फॉर्म में होता है, यही हमने पढ़ा है। तो वो क्या कह रहा है कि ये रेशनल नंबर हो गया हमारा, तो मैं एक बार इसको रिमूव कर देता हूँ। वो कह रहा है कि रेशनल नंबर में जो डिनोमिनेटर है, ठीक है, वो न्यूमिनेटर से कितना बड़ा है, तो 8 बड़ा है। तो मान लो लेट न्यूमिनेटर, मान लिया मैंने x, देयरफॉर डिनोमिनेटर। तो ये क्या कहता है, अगर न्यूमिनेटर x है तो न्यूमिनेटर से डिनोमिनेटर कितना बड़ा है, 8। तो ये इसमें 8 बड़ा कर दिया हमने, क्योंकि x वो पहले ही कह रहा है कि 8 बड़ा है, तो ये x है तो ये क्या हो गया, x प्लस एट हो गया। अब वो कहता है if the numerator is increased by 17, numerator, तो वो क्या कर रहा है, न्यूमिनेटर में कितने बढ़ा दिया, 17। तो न्यू न्यूमिनेटर क्या बन गया बच्चों, पहले x था तो उसमें कितना बढ़ा दिया, 17, तो ये x प्लस सेवनटीन हो गया। और न्यू डिनोमिनेटर में क्या कह रहा है वो, वो कह रहा है कि उसमें से कितना कर दें, 1 माइनस कर दें, तो x प्लस एट तो है ही और माइनस एक कर दिया, तो ये कितना बच गया, x प्लस सेवन बच गया। तो क्या कहता है, रेशनल नंबर हमें क्या ऑब्टेन होता है, थ्री बाई टू। तो रेशनल नंबर बनाने के लिए न्यूमिनेटर अपॉन डिनोमिनेटर लिखना पड़ता है, तो x प्लस सेवनटीन और ये क्या है, x प्लस सेवन, और नंबर क्या आया हमारे पास, थ्री अपॉन टू आया, यही वो कह रहा है। अब सिंपल हो गया हमारे लिए, हमें क्रॉस मल्टीप्लाई करना आता है, तो ये क्या हो जाएगा, टू एक्स सेवनटीन टू ज़ा thirty four is equal to three x plus twenty one. तो ये क्या हो गया बच्चों, यहाँ पे टू एक्स को हम एज इट इज़ लिखेंगे और माइनस को इधर थ्री एक्स ले आएंगे, ट्वेंटी वन को और इसको ले जाएंगे हम उधर, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस का थर्टी फोर। इसको यहाँ सॉल्व कर देता हूँ, तो क्या हो जाएगा, टू एक्स में थ्री एक्स गए तो माइनस का एक्स बचा और ये बच गए थर्टीन, माइनस का थर्टीन, तो माइनस से माइनस कैंसिल आउट, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, थर्टीन। तो एक्स क्या था हमारा, न्यूमिनेटर था, और डिनोमिनेटर क्या था, एक्स प्लस एट, तो एक्स प्लस एट क्या था, ये क्या हो जाएगा थर्टीन प्लस एट क्या आ गया ट्वेंटी वन, क्या आ गया हमारे पास डिनोमिनेटर। ठीक है, तो ऐसे करके हमें क्वेश्चन आगे पूरा सॉल्व करना है। ठीक है, तो यहाँ पे exercise 2.6 chapter सेकंड हमारा कंप्लीट हो गया है। जो अब अपना नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम क्या स्टार्ट करेंगे बच्चों, चैप्टर थर्ड एट्थ क्लास के लिए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।